मेरे सभी किसान भाइयों को नमस्कार। मेरा नाम है नितेश जैन और आप सबका स्वागत करता हूं मैं Anaaj के इस ऑफिशियल YouTube चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे मेघमणि कंपनी की करेक्ट दवाई के बारे में। जी हां दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से तमाम तरह की उपयोगिता बताएंगे, इसके टेक्निकल नाम के बारे में जानकारी देंगे और इसकी डोज के बारे में तमाम महत्वपूर्ण जानकारियां देंगे और वीडियो के अंत में आपको यह भी बताएंगे कि दवाई करते समय आपको किन-किन बातों की विशेष सावधानियां रखनी चाहिए। तो दोस्तों, अगर अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज्यादा जानकारी के लिए अंत तक हमारे साथ में ऐसे ही बने रहिए। आइए दोस्तों, शुरुआत करते हैं कि जो करेक्ट दवाई है इसका मुख्य रूप से उपयोग आप कोई सी भी दलहन, तिलहन, मक्का, धान, कपास या फिर सब्जियों वर्गीय फसलों में कर सकते हैं। ये एक kitnashak प्रवृत्ति की दवाई है, तो जिस भी फसल में कीटों से संबंधित समस्या होती है उन सारी फसलों में आप इसको उपयोग में ले सकते हैं। और अगर हम बात करें इसके टेक्निकल नाम की, तो दोस्तों आपको Profenofos 40% इसके अंदर मिलता है और Cypermethrin की 4% EC फॉर्मुलेशन में भी इसके अंदर रहता है। इसी वजह से ये रस चूसक कीड़े, तितलियां, पत्ता लपेट, गंडारे, इन सब पर भी प्रोएक्टिव तरीके से काम करती है। और अगर हम बात करें इसके डोज की, तो मात्र 300 ml ये दवाई आपको करेक्ट लेनी है एक एकड़ के लिए। जी हां दोस्तों, 30 ml पर 15 लीटर के स्प्रे टैंक के लिए, और जो कि 15 लीटर का स्प्रे टैंक होता है उसमें तो 30 ml दवाई, या फिर अगर हम एकड़ के हिसाब से बात करें तो 300 ml पर एकड़ 150 लीटर पानी के साथ। और अगर हम बात करें इसकी महत्वपूर्ण बातों की, तो दोस्तों ये स्लाइड आप गौर से देखिए। इसका इस्तेमाल कॉटन की सुंडी, कटरपिल्लर, एफिड, जैसिड, माहू, लीफ होल्डर जैसे कीटों को कंट्रोल करता है। इसका असर आपको 15 से 20 दिन के भीतर दिखाई दे जाता है और इसका असर भी लगभग 15 दिन तक बना रहता है फसल में। और हवाओं के अधिक चलने पर आपको इसका स्प्रे नहीं करना है, वरना आपकी दवाई वेस्ट होगी। उचित नमी में ही इसका उपयोग करना है और साथ ही साथ में आप कोई सा भी अच्छा सा fungicide या टॉनिक भी इसके साथ में मिला के कर सकते हैं। इसका कोई भी साइड इफेक्ट आपको फसल में देखने को नहीं मिलेगा। फंगस की जगह फंगस भी खत्म हो जाएगा अगर आप fungicide लगाएंगे तो। और आपको टॉनिक अगर देना है, प्लांट में फुटान करानी है, कल्ले और पुष्प मजबूत करने हैं, तो आप कोई सा भी अच्छा सा बायोजाइम या फिर कोई भी जिब्रेलिक एसिड या एनपीके इसके साथ मिलाकर स्प्रे कर सकते हैं। कोई भी साइड इफेक्ट आपको इसमें देखने को नहीं मिलेगा। और जब भी आप इस दवाई का उपयोग करें तो पानी बिल्कुल साफ लेना है दोस्तों, और वर्षा काल में दवाइयों के साथ स्टिकर का उपयोग आपको जरूर करना है, जिसको कि हम सामान्य भाषा में चिपको भी बोलते हैं। तो ये थी तमाम महत्वपूर्ण बातें करेक्ट दवाई के बारे में। वैसे मैं आपको बता दूं कि कोई भी kitnashak हो जिसमें कि प्रोफिनोसाइपर हो, वो तमाम तरह की लटें, एक तंबाकू लट को छोड़ के तमाम तरह की हरी भूरी रस चूसक कीड़े, गोप की सुंडी, कटरपिलर वगैरह सारी लटों को ही मारता है। तो ये थी महत्वपूर्ण जानकारियां करेक्ट दवाई के बारे में। आगे अगर हम बात करें सावधानियों की, तो दोस्तों दवाई कोई भी हो सावधानी रखना बेहद जरूरी है। सबसे पहले तो बच्चों को दवाई की पहुंच से दूर रखना है और ये जो चाहे करेक्ट दवाई हो चाहे कोई सी भी दवाई हो, इसको इस्तेमाल करने से पहले अच्छे ढंग से आपको हिला लेना है, फिर ही आपको इसका उपयोग में लेना है। और बेहतर परिणामों के लिए हमेशा नैपसेक स्प्रे पंप और फ्लैट फैन नोजल का ही उपयोग करना है। और अंत में सबसे महत्वपूर्ण बात है कि खाली पेट हमें कभी भी दवाई का स्प्रे करने नहीं जाना है। हाथ में दस्ताने, मुंह पे मास्क हमेशा लगा हुआ होना चाहिए। हवा से विपरीत दिशा में कभी भी स्प्रे नहीं करना है, जिस दिशा में हवा बह रही है उसी दिशा में हमें स्प्रे करना है। और बॉटल का पूरा उपयोग होने के बाद जो खाली बॉटल बचती है उसको नष्ट करके वहीं तोड़ मरोड़ के जमीन में गाड़ के चले आना है। अन्य किसी भी उपयोग में इन खाली बॉटल्स को हमें नहीं लेना है। ये थी तमाम सावधानियां करेक्ट दवाई के बारे में। आने वाले वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे बायर कंपनी की एक बहुत ही जबरदस्त दवाई सोलोमन के बारे में। जी हां दोस्तों, सोलोमन, सोलोमन का नाम आपने खूब सुना है और इसकी तमाम तरह की उपयोगिताएं, विशेषताएं, महत्वपूर्ण जानकारियां, इसकी डोज, इसकी रचना और स्वरूप के बारे में आने वाले वीडियो में विस्तृत रूप से जानकारी देंगे। तो दोस्तों हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन का बेल आइकन तो जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से मिलती रहे और आपका और हमारा साथ ऐसे ही बना रहे। दोस्तों नमस्कार।